So hello, welcome back. आज हम लोगों को आगे डिस्कस करना है जहां पिछली बार बात ख़त्म हुई थी, और पिछली बार हम लोगों ने बात ख़त्म की थी वेव वेलोसिटी और फेज़ वेलोसिटी के बारे में। देखिए इस डायग्राम को देखें, ये डायग्राम अपने आप में काफ़ी इंटरेस्टिंग है, जहां पर एक फोटॉन को आइडेंटिटी क्राइसिस के बारे में बताया जा रहा है। यहाँ फोटॉन जो कि अपने आप को एक वेव की तरह से भी समझ रहा है और वो कहता है कि उसके पास एक पार्टिकल का बिहेवियर भी है। तो आप यहाँ पर इसको देख सकते हैं, this is easily available on the Google. So now यहाँ पर आप देख रहे हो एक, एक तस्वीर है आपके सामने, ये है श्रोडिंगर। तो आज हमारा जो टॉपिक है वो इसी इन्हीं के ऊपर है, Schrodinger equation. आज हम लोग को पढ़ना है कि Schrodinger equation क्या थी और Schrodinger equation को कैसे हम लोग आ, अपने यूज में ला सकते हैं। कुछ लॉजिक्स को आप समझ लें। देखिए सबसे पहली बात तो ये है कि डिब्रॉय ने ये बताया कि अगर हमारे पास कोई पार्टिकल है तो उसके साथ एक वेव नेचर जुड़ा होता है, और श्रोडिंगर ने सजेशन दिया था कि वेव नेचर का मतलब ये नहीं होता कि कोई सिंगल वेव जुड़ी हुई है, बल्कि यहाँ ये मतलब है कि नंबर ऑफ़ वेव्स जो हैं वो इस पार्टिकल के साथ जुड़ी हुई हैं। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर वेव का एक गुच्छा है, अब बंच ऑफ वेव्स हैं, ग्रुप ऑफ वेव्स हैं। तो इस वजह से हमारा जो पार्टिकल है जिसके साथ पूरा वेव नेचर जुड़ा हुआ है वो एक ग्रुप वेलोसिटी के साथ मूव कर रहा है। तो ग्रुप वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट था। अब अगला सवाल ये आता है कि जो ये हम वेव की बात कर रहे हैं, किसी तरह की वेव को हम देख नहीं सकते, चाहे हम मैकेनिकल वेव की बात करें, मैकेनिकल वेव इन सेंस अगर हम flow of energy through medium की बात करें या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की बात करें, तो इतना तो मालूम है कि हर तरह की वेव जो होती है वो एक तरह के एनर्जी के फ्लो के साथ जुड़ा है। जब भी कहीं वेव का प्रोपगेशन होता है तो आप कहते हो कि वहाँ एनर्जी का फ्लो हो रहा है। तो इस तरह से जो वेव्स होती हैं उनके लिए उनकी स्टडी करना होता है तो we need mathematics. हमारे पास मैथमेटिक्स ही एकमात्र साधन है जिसकी सहायता से हम वेव्स को स्टडी कर सकते हैं, और ये हमने बहुत पहले रिकग्नाइज़ कर ली थी। न्यूटन ने इस बात को रिकग्नाइज़ कर लिया था और उन्होंने एक मैकेनिकल वेव्स जो कि उस समय डिस्कवर थी, तो उन्होंने एक पूरी फुल फ्लेज थ्योरी इसके लिए दी थी और उन्होंने कहा था कि मैकेनिकल वेव्स वो वेव्स हैं जिनको चलने के लिए मीडियम चाहिए, और उसके लिए उन्होंने इक्वेशन पूरी डेवलप की थी। लेटर ऑन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की डिस्कवरी हुई, किसने की थी? इसे किया था जेसी मैक्सवेल ने। तो मैक्सवेल ने इस डिस्कवरी को किया, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को, जो मैथमेटिकल थ्योरी है, और जो मैथमेटिकल टूल उन्होंने दिया that is the Maxwell equations.
सो, अगर आपके पास मैकेनिकल वेव की स्टडी करनी है then you have Newton's equation, electromagnetic wave की स्टडी करनी है then you have Maxwell equation. But now what about the matter wave? क्योंकि मैटर वेव ना मैकेनिकल वेव की तरह से थी, ना वो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की तरह से थी, ये बिल्कुल नए तरह की वेव थी। और इन नए तरह की वेव को समझाने के लिए हमें एक नई मैथमेटिक्स की आवश्यकता थी, और वो जो मैथमेटिक्स है उसी को हम Schrodinger equation कहते हैं। तो आप एक जर्नल सा आइडिया अपने दिमाग में डेवलप कर लें कि Schrodinger equation क्या है। Schrodinger equation वो इक्वेशन है जो कि इस मैटर वेव को रिप्रेजेंट करती है। और ये मैटर वेव का कॉन्सेप्ट कहाँ से हमारे पास आ रहा है? इसका कॉन्सेप्ट हमारे पास है de Broglie wave particle duality के कॉन्सेप्ट से। तो ये हमारे Schrodinger equation की भूमिका है, क्यों हमें Schrodinger equation को समझना है या पढ़ना है। अब इसकी भूमिका, अगर इसकी हम डेवलपमेंट की बात करें तो इसकी जो थ्योरी है उस थ्योरी का ओरिजिनेशन कैसे आप होगा इसको ज़रा समझ लो। देखो भाई, अगर कोई भी वेव हम समझना चाहते हैं then we we need to study its mathematical behaviour, हमें उसका मैथमेटिकल बिहेवियर समझना पड़ेगा। इस बात को रिकॉग्नाइज करते हुए न्यूटन ने एक थ्योरी डेवलप की थी। तो मान ले हमारी कोई वेव है जो केवल एक्स डायरेक्शन में चल रही है, हालांकि ये सभी डायरेक्शंस में फ्लो कर सकती है वेव, बट फॉर इंस्टेंट मान ले हमारी वेव है जो एक्स डायरेक्शन में फ्लो कर रही है। तो अब इसके लिए एक इक्वेशन हम लिख सकते हैं, इसके लिए एक इक्वेशन लिखी जा सकती है, एक कोई function d two f d x square plus one upon v square d two f by d t square is equal to zero, where f is what? F is some function. F हमारा कोई फंक्शन है और ये फंक्शन किस पे डिपेंड करता है? जिस वेव की बात कर रहे हैं उस वेव के बिहेवियर पर इसका डिपेंडेंसी होती है। तो इस तरह के इक्वेशन को हम वेव इक्वेशन का नाम देते हैं। Now this is the wave equation, standard form of wave equation. तो यहाँ पर एक टाइम डिपेंडेंट पार्ट है, देखो टी वाला है, एक स्पेस डिपेंडेंट पार्ट है, एक्स वाला। एक्स को ही क्यों माना? क्योंकि हमने एक्स डायरेक्शन में ही सारा मोशन मान रखा है इसलिए। अब यहाँ एफ के बारे में समझ लो। देखो आप लोग को मैकेनिकल वेव का आइडिया है। मैकेनिकल वेव को अगर समझना चाहें, जैसे मान लो कि इस तरह से हमारा कोई मीडियम है और मीडियम के पार्टिकल हैं, सपोज ये लाइनें उन मीडियम पार्टिकल की डेंसिटी को शो कर रही हैं। जब यहाँ से मैकेनिकल वेव फ्लो करेंगी तो ये जो मीडियम के पार्टिकल हैं ये जगह जगह पर कंप्रेस हो जाएंगे और जगह जगह पर रेरिफाइड हो जाएंगे। देखिए यहाँ पर, यहाँ से रेयर हो गए, इन जगहों से रेयर हो गए और इन जगहों पे कंप्रेस हो गए। तो यहाँ पर आपको डेंसिटी का बदलाव दिखाई पड़ेगा। तो जब कोई मैकेनिकल वेव किसी मीडियम से प्रोपोगेट करती है तो मीडियम की जो डेंसिटी होती है वो चेंज होती है।
अब इस मीडियम की डेंसिटी के चेंज होने की वजह से हमारी जो एनर्जी है उसका फ्लो आगे होता रहता है और हम कहते हैं भाई हमारी वेव जो है वो प्रोपोगेट कर रही है। तो अगर आपके पास कोई मैकेनिकल वेव है तो उसमें डेंसिटी का चेंज दिखेगा, तो आप मान सकते हो कि हमारा जो ये फंक्शन एफ है ये हमारी डेंसिटी हो जाएगी। ऐसे ही अगर हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की बात करें जो एक्स डायरेक्शन प्रोपोगेट कर रही हैं, तो हम वहाँ पर एक वेरिएबल के रूप में इस तरह की इक्वेशन लिख सकते हैं। हमने इसमें इलेक्ट्रिक कंपोनेंट को मान लिया और सी वेलोसिटी ऑफ लाइट है। ऐसे ही आप इसको लिख सकते हैं बी के कंपोनेंट में, आप बी के कंपोनेंट में भी इसको लिख सकते हैं, क्योंकि जब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव चलती है तो हम मानते हैं कि उसमें इलेक्ट्रिक कंपोनेंट और मैग्नेटिक कंपोनेंट का वेरिएशन होता है। तो एक आइडिया आपको मैं डेवलप करना देना चाह रहा हूं कि जब भी हम किसी वेव की स्टडी करेंगे then we need a wave equation जो इसका स्टैंडर्ड फॉर्म है। अब कैसे पहचानोगे कौन सी वेव है, तो उसके लिए पहचानने के लिए हमें यह फंक्शन इस्तेमाल करना पड़ेगा एफ। अगर वो डेंसिटी का बदलाव है इसका मतलब मीडियम में चलने वाली वेव है, इसका मतलब मैकेनिकल वेव की बात चल रही है। अगर इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक कंपोनेंट के चेंज होने की बात है इसका मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की बात चल रही है। अब आती है कहानी वेव इक्वेशन की मैटर वेव के लिए। तो मैटर वेव जो था वो मैटर वेव ना तो मैकेनिकल वेव है, तो ना इसमें डेंसिटी को हम यूज कर सकते हैं, ना ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, ना ई और बी को यूज कर सकते हैं। लेकिन मैथमेटिक्स तो सजेस्ट करती है कि इक्वेशन तो उसके लिए, कि वेव है तो इक्वेशन तो होगी। तो श्रोडिंगर ने ये नहीं मालूम था उन्हें कि किस तरह का फंक्शन यहाँ लेना चाहिए, तो उन्होंने एक आर्बिट्ररी फंक्शन चुन लिया, जिसको हम साई कहते हैं। जस्ट एज अ सिंबल, एक लेटर है, सिंबॉलिक लेटर है। तो जैसे हमने रो ई बी सिंबल चुने, उन्होंने इसको भी सिंबल चुन लिया। अब इसका फिजिकल मतलब क्या है, what is the physical meaning of this, ये अभी हम कहेंगे कि मालूम ही नहीं है। श्रोडिंगर को अभी इसके बारे में कुछ जानकारी नहीं, उन्होंने जस्ट एक मैथमेटिकल प्रोग्रेशन शुरू कर दिया और उन्होंने इस तरह की एक इक्वेशन लिखी हुई मान ली। लिख सकते थे अगर हम थोड़ी देर की चिंता छोड़ दें कि साई का क्या मतलब होगा असल में, तो अब हमें इतना तो मालूम है कि साई ये वेव फंक, ये हमने कोई वेव ये फंक्शन माना है उस मैटर वेव के लिए जिसको ऐसे यूज करेंगे। अच्छा, हमारी जो ये सेकेंड ऑर्डर की डिफरेंशियल इक्वेशन है, इसका जो सोल्यूशन होता है उसको हमें मालूम कैसे लिख सकते हैं। तो जब इस तरह का इक्वेशन होता है तो हम इसके सोल्यूशन को ऐसे लिख सकते हैं कि psi is some constant exponential I k x minus omega t.
अगर हमारे, अब यहाँ कोई कांस्टेंट है, तो अगर हमारे पास इस तरह के differential equation, suppose equation number one है, तो उसका एक सॉल्यूशन जो है वो इक्वेशन नंबर टू के फॉर्म में लिख सकते हैं। देखो ये एक होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन है, तो इसमें पर्टिकुलर इंटीग्रल नहीं होगा, कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन होगा। वो हमने कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन यहाँ पर लिख दिया। यहाँ के क्या है, के जो होता है वो वेव की प्रॉपर्टी लैम्डा के साथ जुड़ा होता है, ओमेगा जो है वो वेव की प्रॉपर्टी टू पाई न्यू या फ्रिक्वेंसी के साथ जुड़ा होता है। तो के को हम प्रोपोगेशन कांस्टेंट कहते हैं या वेव नंबर कहते हैं, ओमेगा को एंगुलर फ्रिक्वेंसी कहते हैं। तो श्रोडिंगर ने कहा इस तरह की इक्वेशन होनी चाहिए, उसका ये सोल्यूशन होना चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं। अब सवाल ये था कि आखिर ये थ्योरी किसके लिए है? ये थ्योरी हमारी मैटर वेव के लिए है। समझिएगा ध्यान से इस पूरी प्रोसेस को। मैटर वेव क्या होते हैं? मैटर वेव वो वेव हैं जो कि वेव पार्टिकल डुअलिटी को पूरी तरह से फॉलो करते हैं। कि जो आप वेव पार्टिकल डुअलिटी क्या करता है कि जिसको आप पार्टिकल कह रहे हो उसके पास वेव का बिहेवियर है और जो वेव है उसके पास पार्टिकल का बिहेवियर है। तो वेव के पास पार्टिकल का बिहेवियर है, इसकी थ्योरी क्या है? इसके लिए हमारा E is equal to H nu formula है। और पार्टिकल के पास वेव बिहेवियर है, इसके लिए क्या? इसके लिए कि P बराबर एच अपॉन लैम्डा, ये हमारे पास डिब्रॉय का कॉन्सेप्ट है। तो डिब्रॉय कॉन्सेप्ट कहता है कि पार्टिकल के पास वेव नेचर है और E is equal to H nu ये फॉर्मूला कहता है कि पार्टिकल के, कि वेव के पास पार्टिकल बिहेवियर है। तो अब हमें ये दोनों चीज़ें अपने अपने पास इसको समझना है, इसको मानना है, कैसे हम इसको इंक्लूड करेंगे। तो सबसे पहले हम बात शुरू करते हैं कि प्लांक रिलेशन से। प्लांक का रिलेशन क्या था? प्लांक का रिलेशन ये बताता था कि आइंस्टीन ने उसका इंटरप्रिटेशन ये दिया कि हमारे पास जो वेव है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, उस वेव के पास एक पार्टिकल जैसा व्यवहार है जिसको कि हम फोटॉन कहते हैं। सो, हर फोटॉन की energy E is equal to H nu है। अब आप देखो यहाँ पे क्या कर सकते हो, एच अपॉन टू पाई से और टू पाई से मल्टीप्लाई कर दो। एच अपॉन टू पाई को हम एच क्रॉस कर दें और टू पाई न्यू को हम ओमेगा कह दें, तो यहाँ से ओमेगा की वैल्यू क्या आ जाएगी, ई अपॉन एच क्रॉस। तो आपने जब वेव एज अ पार्टिकल इस कंसेप्ट को कंसीडर किया, इसका मतलब ओमेगा की जगह पे आप ई अपॉन एच क्रॉस लिख सकते हो। इक्वेशन नंबर थ्री। अब आते हैं डी ब्रॉय रिलेशन के। डी ब्रॉय ने क्या बताया? डी ब्रॉय बताते हैं कि जहाँ जहाँ हमारे पास पार्टिकल नेचर है वहाँ वहाँ उसके साथ हम मूविंग कंडीशन में वेव नेचर मान सकते हैं। तो उन्होंने लिखा P is equal to H upon lambda. अब ऐसे लिख सकते हैं H upon two pi into two pi by lambda. So P बराबर हो जाएगा एच क्रॉस और टू पाई बाई लैम्डा हो जाएगा के। सो के की वैल्यू हो जाएगी P upon H cross.
So omega की वैल्यू है ई अपॉन एच क्रॉस, के की वैल्यू है P upon H cross, equation number four. अब आप क्या करोगे, इक्वेशन नंबर थ्री और फोर की वैल्यू इक्वेशन नंबर टू में सब्सटीट्यूट कर दोगे। So you will get psi is equal to A exponential I, K की वैल्यू आपको रखना है P over H cross X minus E over H cross T. थोड़ा सा इसको हम और अच्छे से कर दें तो exponential I over H cross P X minus E T. Now this is the equation number five. जरा इक्वेशन नंबर फाइव को ध्यान से देखो, ये साई का फॉर्मूला है जो कि कॉम्प्लेक्स नेचर का है और इसके अंदर पी की बात भी हो रही है, ई की बात भी हो रही है। फिजिकली समझो, जहाँ पी है इसका मतलब वहाँ आप बता रहे हो कि पार्टिकल is a wave, जहाँ ई है वहाँ आप बता रहे हो वेव is a particle. तो ये एक ऐसी मैथमेटिकल इक्वेशन है जिसका कि एक part, let me show this, इसका जो ये पार्ट है ये पार्ट बता रहा है जहाँ पी है कि पार्टिकल is a wave, और जो दूसरा पार्ट है जिसमें ई है वो रिप्रेजेंट कर रहा है wave is a particle. So आप इसको ऐसा समझ लो कि क्वेश्चन नंबर फाइव अपने आप में वेव पार्टिकल डुअलिटी को समझा रहा है। इक्वेशन नंबर फाइव में दो हिस्से हैं जो particle is a wave, wave is a particle दोनों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, यानी कि ये वेव पार्टिकल डुअलिटी को सबसे अच्छे तरीके से समझाने वाला मैथमेटिकल रिलेशन है। अब आप क्या करें, अब आप यहाँ पर एक मैथमेटिकल, अ, काम करें कि आप साई को एक्स के साथ डिफ्रेंशिएट कर दें। तो जब आप इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो आ जाएगा A exponential I over H cross P X minus E T, और इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो जाएगा D over D X I upon H cross P X minus E T. क्या मिलेगा यहाँ से, इसका डिफ्रेंशिएशन आपको दे देगा I P upon H cross, और उसके बाद ये जो पूरा, कहाँ गया, जब आप इसको लिख लोगे तो ये जो पूरा टर्म है ये तो फिर से साई हो जाएगा, तो हम लिख देंगे साई। तो आप इसको डिफ्रेंशिएट करोगे, देखो यहाँ हम इसको बना दे रहे हैं, इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो I P by H cross आ जाएगा ये, और जो ये पूरा टर्म है जो ये हम दिखा रहे हैं ये तो हमारा साई के बराबर है। ऐसे ही अगर आप इसको दो बार डिफ्रेंशिएट करोगे तो दो बार डिफ्रेंशिएट करने का मतलब है I P upon H cross फिर से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो स्क्वायर हो जाएगा, साई वैसे रह जाएगा, और यहाँ से आ जाएगा P time psi upon H cross का स्क्वायर। सो यहाँ से आप पा सकते हो P psi is minus H cross D two psi by D X square. Now इसको हम एक बॉक्स में बंद कर लेते हैं ताकि ये कहीं गायब ना हो।
ठीक है, अब क्या करें, एक काम और करिए, एक काम आप ये करिए, इक्वेशन नंबर फाइव को टाइम के साथ डिफ्रेंशिएट कर दीजिए। क्यों कर रहे हैं अभी हम लोग देखेंगे। टाइम के साथ डिफ्रेंशिएट करोगे तो आपके पास आ जाएगा A exponential I over h cross P x minus E T, then d by D T, और आपको मिलेगा P x minus E T. इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो यहाँ माइनस ई रहेगा, तो आपके पास आएगा minus I time E upon h cross, और ये जो पूरा टर्म है ये तो अपने आप में साई के बराबर है, तो हो जाएगा साई। सो यहाँ से आप क्या देख सकते हो, E time psi is minus h cross upon I d psi by d T. Minus को हम आई स्क्वायर कर लें तो I square h upon I d psi over d T, I I cancel, तो I h cross d psi over d T, equation number seven. ठीक है, तो इक्वेशन नंबर फाइव हमने कैलकुलेट कर लिया, सिक्स कैलकुलेट कर लिया, सेवन कैलकुलेट कर लिया। अब हम यहाँ पर एक law of conservation of energy निकालते हैं। लिख देते हैं कि लॉ ऑफ एनर्जी कंजर्वेशन क्या सजेस्ट करता है कि total energy is basically sum of kinetic energy plus potential energy. We already know that कि काइनेटिक एनर्जी जो होता है वो होता है हाफ एम वी स्क्वायर। अगर हम इसको एम से मल्टीप्लाई और एम से डिवाइड करें तो इसको लिख सकते हैं P square over two M. तो आप यहाँ पे लिख सकते हो E is equal to P square over two M plus V. अगर हम इसमें एक फंक्शन साई को दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दें तो इससे हम पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये हो गया। Now this is what, this is equation number eight. अब यहाँ पर पी स्क्वायर साई आप ऑलरेडी क्वेश्चन नंबर सिक्स से लिख चुके हो और ई टाइम साई आप इक्वेशन नंबर सेवन से लिख लिख चुके हो। तो आप लिख सकते हो by equations six and seven the equation eight becomes now what, ये हो जाएगा I h cross d psi over d T is P square psi क्या है भाई, देखिए पी स्क्वायर साई क्या है, माइनस एच स्क्वायर, ओके, तो यहाँ से हो जाएगा minus h cross square over two M d two psi by d x square plus v psi. ये तो ये हमारे पास जो इक्वेशन है, this is a differential equation and this is known as the Schrodinger equation. Okay, this is the Schrodinger equation, इसको हम Schrodinger equatiion कहते हैं। यहाँ आप देख रहे हो, यहाँ पे जो साई है वो साई एक्स पे भी डिपेंड करता है और टाइम पे भी डिपेंड करता है। अब भाई देखो यहाँ पर एक चीज़ कि ये इक्वेशन जो है वो तो आ, कैसे किस फॉर्म में है, ये सिंपली हमारे पास एक ऑपरेटर के फॉर्म में है। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं I h cross d psi over d t. अगर थ्री डायमेंशन में लिखोगे तो थ्री डायमेंशन में हमारे पास एक्स के भी टर्म होंगे, वाई के भी टर्म होंगे, जेड के भी टर्म होंगे, तो उसको हम कम कलेक्टिवली लिख सकते हैं डेल स्क्वायर प्लस we, और आप बाहर ब्रैकेट में साई कर दो। यहाँ डेल स्क्वायर क्या है, यहाँ है d two by d x square, d two by d y square, d two by d z square. This is the this del square. अब हम यहाँ पर कह सकते हैं कि एच मान लें, और एच जिसको कि हैमिल्टोनियन कहा जाता है, जो एक तरह से टोटल एनर्जी को रिप्रेजेंट करता है, सो हमारी इक्वेशन हो जाएगी I h cross d psi by del psi by del t is equal to h times psi. Now this is the Schrodinger equation. और ये Schrodinger equatiion कई मामलों में बड़ी खास है। कई मामलों में खास इसलिए है क्योंकि यहाँ पर जो वेव फंक्शन है वो वेव फंक्शन एक्चुअली स्पेस का भी फंक्शन है और टाइम का भी फंक्शन है। तो आप हमेशा यहाँ पे देखिएगा कि यहाँ हमारा साई एक्स के ऊपर भी डिपेंड कर रहा है, टाइम के ऊपर भी डिपेंड कर रहा है। तो लेफ्ट साइड क्या दिखा रहा है कि टाइम के साथ चेंज कैसे हो रहा है। जब टाइम के साथ कोई चीज़ बदलती है तो उसको हम इवॉल्व होना कहते हैं, समय के साथ विकसित हो रही है। तो ये जो इक्वेशन है वो इवोल्यूशन को दिखा रही है कि how the wave function is changes with respect to the time. अब यहाँ के बाद से अब बहस शुरू हो जाती है कि अब तो हमें पता करना पड़ेगा कि जो वेव फंक्शन है साई, इसकी फिजिकल मीनिंग क्या है, इसका फिजिकल मतलब असल में क्या है। और ये आप मान लीजिए कि Physics का या सभी साइंसेज में हम कह सकते हैं कॉन्फिडेंटली सबसे ज़्यादा डिबेटेड टॉपिक रहा है कि what is the physical meaning of psi. इतना बड़ा डिबेटेड टॉपिक था कि इस बहस को लेकर के Physics की कम्युनिटी में दो गुट बन गए थे। एक गुट जिसकी लीड कर रहे थे आइंस्टीन और एक गुट जिसको कि लीड कर रहे थे नील्स बोहर। अब नील्स बोहर की, अब आइंस्टीन की आ, सेना में शामिल थे आइंस्टीन खुद थे, रोजन थे, पोडोस्की थे, श्रोडिंगर थे, आ, डेविड बोहम थे, ये सब बड़े बड़े भयानक भयानक लोग इनके साथ थे। नील्स बोहर के साथ कौन थे? मैक्स बॉर्न थे, इनके साथ हाइजनबर्ग थे, हाइजनबर्ग थे, इस तरह के बड़े-बड़े लोग थे। तो जो नील्स बोहर का जो इंटरप्रिटेशन था कि वेव फंक्शन क्या रिप्रेजेंट करता है, इस इंटरप्रिटेशन को कोपेनहेगन रिप्रेजेंटेशन कहते हैं। कोपेनहेगन स्कूल का अजम्पशन मानते हैं। सो, अब आइंस्टीन का भी अपना एक सजेशन था, बट मोस्ट पॉपुलर, पॉपुलर तरीके से हम लोगों ने आज की डेट में वेव फंक्शन क्या रिप्रेजेंट करता है ये वो एक्सेप्ट किया बात जो कि कोपेनहेगन स्कूल ने रिप्रेजेंट की थी, यानी नील्स बोहर के अगुवाई वाले ग्रुप ने हमको बताई थी। तो फिजिकल मीनिंग जब हम पढ़ना शुरू करेंगे तो हमें थोड़ा सा इसको समझना पड़ेगा कि कैसे फिजिकल मीनिंग, एक तो सबसे पहले श्रोडिंगर ने खुद जवाब दिया था, श्रोडिंगर ने खुद ये बताया था कि इस वेव फंक्शन का क्या मतलब होता है। लेकिन अभी हमने देखा कि श्रोडिंगर जिस गुट के व्यक्ति थे, जो उनकी सोचने का तरीका था, उस सोच को हमने आज अडॉप्ट नहीं किया है, हमने उसके खिलाफ जो दूसरी सोच है उसको अडॉप्ट किया है। अगर हम बहुत ब्रीफ में बताना चाहें तो आइंस्टीन का जो ग्रुप था वो डिटर्मिनिज्म वाला ग्रुप था, जिसके हिसाब से नेचर का बिहेवियर डिटर्मिनिस्टिक है। आप अगर कुछ अच्छे अच्छे टूल्स का इस्तेमाल करो तो आप नेचर के सारे रहस्यों को खोज सकते हो। जो हमें नहीं दिख रहा है अगर हम उसको डिस्कवर करना चाहें तो हम खोज सकते हैं। लेकिन जो बोहर का स्कूल था वो बताता है कि nature of universe is probabilistic. जो नेचर का व्यवहार है वो प्रोबेबिलिस्टिक है। प्रोबेबिलिस्टिक मतलब ये होता है कि हम कुछ भी एक्यूरेटली डिटर्मिनिस्टिक तरीके से नहीं कह सकते, हम सिर्फ संभावनाएं बता सकते हैं। और आइंस्टीन इससे नफरत करते थे, श्रोडिंगर इस, इस अजम्पशन से नफरत करते थे और वो इस बात को मानने की तैयारी नहीं थे कि नेचर प्रोबेबिलिस्टिक तरीके से बनी है, अंदाजे से नहीं बनी कि संभावना है ये है, संभावना एक्स संभावना वाई है। वो इस बात को कभी नहीं मान रहे थे। इसीलिए कभी-कभी आप लिटरेचर को सर्वे करें तो आप देखोगे कि एक, एक उदाहरण बनता है जिसमें कि कहा जाता है श्रोडिंगर कैट। तो श्रोडिंगर कैट इसी चीज़ को बताने वाला एक एग्जाम्पल है। Okay, so we will discuss this in the next lecture. So have a nice day.